सिंधवा के डोंगर गाओं में सरपंच पद के प्रत्याशी के द्वारा पंचाज सचीव की शिकायत के मामले में संग्यान लिया गया सरपंच प्रत्याशी ने शिकायत की थी कि पंचाज सचीव दुर्गेश मतदाताओं को डराधम का रहे हैं जाच के बाद सचीव के खिलाफ की गई शिकायत में सत्यता पाय जाने पर अधिकारी ने निर्वाचन शाखा में अटाच कर दिया वहीं सचीव के खिलाफ मामले में कारवाही के लिए कलेक्टर को पत्र लिखा गया है डोंगर गाओ के सरपंच प्रत्याशी द्वारा गाओं के सचीव पर आरव उप लगाया गया था कि वे अपने परिवार के सरपंच पद के उम्मीदवार के पक्ष में मतदान करने के लिए मतदाता को डरा धमका रहे हैं अपने परिवार के उमीदवार को पक्ष में मददान करने के लिए डराने और धमकाने वाले सहायक सचीव की शिकायट के बाद हुई जांच और उनके दोश को सिद्ध होने के बाद कारवाही की गई एक शिकायद प्राप्त हुई थी जो कि देनिक भासकर में प्रकाशित हुई थी तो उसमें तैसीलदार वरला से जांच कराई गई और उन्होंने जांच में शिकायद को सत्य पाया है आता है सच्चिव पर तत्काल कारवाई करते हुए उसे निर्वाचन कारयले में अटेच करने का आदेश निकाला गया है साथ ही वरिष्ट कारयले को आगे की कारवाई है तो प्रस्ताओ भेजा गया है बिल्कुल किसी प्रकार कि गतिविदिया यदि चालू है तो किसी को भूझ की वजए से वोट देने की आवश्यक्तर नहीं हैं, वो कभी भी हमें यहाँपर शिकायत कर सकते हैं, ऑफिस में और इसके अलावा बाखी जो सेंस की गतिविदिया है वो चालू है जहां पर मद्दाता को जगुक करने कारे किया जा रहा है सेंस की गतिविदिया चालू है उसी में ही ये चीज जोड़ कर हम आगे और जगुकतस में फैलाएंगे